उत्तर प्रदेश के उन्नाओं में बाल प्रात्मिक विद्याले सिविन लाइन में जरजर कक्ष की छट से अचानक प्लास्टर नीचे उधर कर गिर गया इस दोरान कमरे में पढ़ाई कर रहे छातर छातराएं बाल बाल बच गया बाद में छातर छातराओं को खुले परिसर में बैठाये गया उधर विद्याले की छट गिरने की अफवा से अविवावकों में हरकंप मच गया इस्तिसाफ होने के बाद उन्होंने चैन की सांस ली उन्नाव शहर के साथ ही ग्रामिल इलाकों में विद्याले काफी पुराने हो चुके हैं कग जरजर अवस्ता में हैं लेकिन इसको लेकर बेसिक सिक्षा विबाग कुछ भी नहीं कर रहा है शुक्रवार को विद्याले में उस समय कक्षा में एक, दो और तीन के पैतालीच छात्र छात्राएं बाल बाल बज गए अचानक छस से प्लाश्टर के तुकड़े नीचे आके गिर गए इसके बाद छात्र छात्राओं को कमरे से बाहर निकाला गया शुर सुनकर सिक्षक और प्रदानाचार मौके पर पहुँचे और छात्र छात्राओं को दैसत के चलते स्कूल परशर में बैठाया उदर स्कूल में कमरे की छत गिरने की अफवा से अभिवाबकों में खलबली मच गई सुचना पाकर अभिवाबक भी स्कूल पहुँच गए बाद में इस्तिती इसपश होने के बाद उन्होंने चैन की सांस ली ब्यूरे रिपोर्ट आई पीएं